Hi friends, welcome back to my channel. आज हम एक पुरानी कुर्ती में से बेबी के लिए टॉप और स्कर्ट बनाएँगे। तो इसके लिए हमने कुर्ती को फोल्ड कर लिया है अच्छे से। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो हमें स्कर्ट की लेंथ 15 इंचज लेनी है क्योंकि हमने इसमें 1.5 इंच एक्स्ट्रा लिया है। ऊपर सिलाई के लिए वन इंच चौड़ी हम लास्टिक डालेंगे तो उसमें हमारा 1.5 इंच कपड़ा चला जाएगा। इसकी कटिंग कर लेते हैं। विड्थ इसकी इतनी ही रखनी है, उसके लिए हमें कोई कटिंग की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और नीचे से हमारा कपड़ा फोल्ड हुआ है, उधर भी हमें कपड़ा नहीं चाहिए। अब अपर पार्ट की कटिंग कर लेते हैं तो कपड़े को फोल्ड करेंगे, जो बाकी कपड़ा बचा हुआ है, एक्स्ट्रा कपड़ा निकला हुआ है, कोने इन्हें कट कर लेते हैं पहले। अब हमें टॉप की लेंथ चाहिए टेन इंचेस, तो उसके लिए हम एक निशान लगाएँगे टेन इंच पर, हाफ़ इंच हम एक्स्ट्रा ले लेंगे सिलाई के लिए। इन निशानों को आपस में मिलाते हुए एक सीधी लाइन खींच लेंगे। तो ये हमारा टॉप के लिए कपड़ा कट हो जाएगा, इसे कट कर लेते हैं। अब जिधर हमारी गले की साइड है उधर से हमें 4.5 इंच पर निशान लगाना है शोल्डर के लिए। आर्म होल भी हम 4.5 इंच लेंगे और चेस्ट साइज जितना है उसे 4 से डिवाइड करेंगे और उसमें 2 इंच प्लस कर देंगे। तो इधर से मैं 8 इंच पर निशान लगा रही हूँ। नीचे से हम 7 इंच पर निशान लगाएँगे, 1 इंच कम ऊपर से नीचे की साइड हम 1 इंच कम लेंगे। तो इन निशानों को आपस में मिला लेंगे और इधर हम गोलाई दे देंगे। अब इसकी कटिंग कर लेते हैं।
Games, no games. We don't talk anymore. We don't talk anymore.
अब हमें ऊपर की साइड से 2.5 इंच पर निशान लगाना है गले की साइड से, और इन निशानों को आपस में मिला लेना है और इधर तक कपड़े को कट कर लेना है। ये दोनों पार्ट हैं, इधर तक कपड़े को कट कर लेंगे।
अब जो हमारा बाकी का कपड़ा बचा है कुर्ती का, उसमें से हम फ्रिल के लिए कपड़ा निकाल लेंगे। थ्री इंच पर निशान लगाएँगे तो इतनी चौड़ी हमें पट्टियाँ चाहिए फ्रिल के लिए, जो हम टॉप में लगाएँगे। और ये हम दो बार कट करेंगे।
Talk anymore like we used to do. Hey, I wanna be a billionaire so freaking bad. Buy all of the things I never had. Despacito, quiero respirar tu cuero despacito. Deja que te diga cosas al
अब स्कर्ट को हमें हाफ़ इंच अंदर की तरफ़ फोल्ड करना है और एक बार और करना है। इसमें हमें वन इंच चौड़ी लास्टिक डालनी है और इधर हमें थोड़ा सा खुला रखना है जिधर से हम लास्टिक डालें। तो पूरे पर एक सिलाई लगा लेंगे और ये हम वन इंच चौड़ी लास्टिक डालेंगे इसमें। तो पहले सील लेते हैं, थोड़ा सा खुला रखेंगे हम। हमने खुला रखा है लास्टिक डालने के लिए और ये लास्टिक लिए हमने जिसकी विड्थ है वन इंच और लेंथ है ट्वेंटी इंचज। ये हमने तिरछी पट्टियाँ ली है जिन्हें हम बाजू की तरफ़ सीलेंगे और अंदर की तरफ़ फोल्ड करेंगे और एक एक सिलाई लगा देंगे इस तरह से। तो दोनों पार्ट हमने सील कर तैयार कर लिए हैं। तो बाजुओं पर तो हमने तिरछी पट्टी लगाई थी और गले की साइड हमें ये सीधी पट्टी लगानी है और इसे उल्टी साइड में फोल्ड करना है और एक एक सिलाई लगा देनी है अगले वाले पार्ट पर भी और पिछले वाले पार्ट।
ये हमने दो पीस लिए हैं कपड़े के ब्लैक कलर के, क्योंकि उसका कपड़ा बचा नहीं था तो इसमें ब्लैक कलर का प्रिंट भी है और ये उससे मैच करता हुआ है। तो इसे इस तरह से फोल्ड करेंगे और एक एक सिलाई लगा देंगे दोनों पर। अब इन्हें सील लेते हैं दोनों साइड में। और जिधर हमने लेस लगाई है उसके ऊपर हम कोई भी डिज़ाइन बना सकते हैं। तो मैं एक रिबन का बना हुआ फूल इसके ऊपर लगाऊँगी और जो डोरी बची है कुर्ती की उन्हें भी लगाऊँगी। तो ये हमारी प्यारी सी टॉप बनकर तैयार हो जाएगी। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें।